mithun Rashi वालों का आज का दिन यानी कि 20 December 2020 का दिन कैसा बीतेगा।
लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 20 December 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है षष्ठी, नक्षत्र है शतभिषा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है रविवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है 7:09 में, सूर्य अस्त का समय है 5:28 में। ऋतु है हेमंत। आज का दिन काल है 10 घंटे 19 मिनट 11 सेकंड का। महीना है मार्गशीर्ष। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है 11:58 AM से 12:39 PM तक। अशुभ काल शुरू होता है 4:06 PM से 4:47 PM तक। राहु काल शुरू होता है 4:11 PM से 5:28 PM तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक है तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर और शानदार हो सके।
मित्रों, आने वाले समय के दौरान आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को शुरू करने में आपको सावधानी बरतना होगा, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने कामकाज में, अपने कार्य क्षेत्र में कोई भी लापरवाही करते हैं, कोई भी जल्दीबाजी करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके व्यापार, आपके व्यवसाय में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा।
मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय के दौरान अपने घर के माहौल को, अपने घर के वातावरण को आपको अच्छा बनाना होगा, क्योंकि इस काम को करने में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय के दौरान अपने वादे को, अपने प्रॉमिस को आपको निभाना होगा, आपको पूरा करना होगा। क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने प्रेम संबंध में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आने वाले समय के दौरान परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय के दौरान आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर और सफ़ेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है 2 यानी कि 2। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको स्नान ध्यान करने के बाद अपने इष्ट देव की पूजा करनी होगी। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।